हेलो एवरीवन, हमने जो अक्टूबर के मंथ में एक टेस्ट सीरीज कंडक्ट किया था CA फाउंडेशन के लिए, उसका रिस्पॉन्स काफी अच्छा रहा है। The response was very overwhelming and since अब एग्जाम भी डिले हो गया है कुछ दिनों से, तो काफी स्टूडेंट्स का हमारे पास ईमेल्स एंड व्हाट्सएप्स आ रहा है कि एक और टेस्ट सीरीज कंडक्ट करना चाहिए। तो उसी के रिस्पॉन्स में हम एक और टेस्ट सीरीज लेके आ रहे हैं एंड इस बार CA फाउंडेशन के साथ साथ हम लोग CMA फाउंडेशन का भी टेस्ट सीरीज लॉन्च कर रहे हैं। दोनों फाउंडेशन एग्जाम्स का हम टेस्ट सीरीज लेके आ रहे हैं। तो CA फाउंडेशन का बहुत छोटा सा वीडियो हम लोग रखेंगे। CA फाउंडेशन का टेस्ट सीरीज का डिटेल्स सामने है। दोनों ही टेस्ट CA सीएमए दोनों ही seventeenth, nineteenth, twenty first, twenty third, four days में कंडक्ट किए जाएंगे। तो CA वाला तो exactly as per ICAI pattern हो गया, सीएमए वाला भी exactly as per institute pattern होने वाला है। CA में paper one, paper two, paper three, paper four जैसे फर्स्ट अकाउंट्स, फिर second law BCR, third maths stats LR and fourth economics and BCK, जैसा होता है वैसा ही रहेगा seventeenth, nineteenth, twenty first, twenty third को। आप लोग चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, एक बार हम फुल स्क्रीन कर देता है इसको, चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आप लोग रेफर कर पाओ। अब दो स्लॉट्स में एग्जाम कंडक्ट किया जाएगा, कुछ लोग का कॉलेज भी होता है तो इसलिए दो स्लॉट्स दिया, आपका जब प्रेफरेंस हो आप उस हिसाब से दे दो। इसका कुछ पॉइंट्स टू नोट है। हम लोग नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक Google form अटैच्ड है, कुछ लोगों ने पहले टेस्ट दे चुका है, वो लोग ये फॉर्म को वापस ना भरे, उनको तो सारे क्वेश्चन पेपर्स जाएंगे ही। जो लोग एक्स्ट्रा देना चाहते हैं, कुछ लोग हैं जो पहला टेस्ट नहीं दिए थे और अब देना चाहते हैं अगर, तो form Google form description box में है, आप लोग प्लीज उसको फिलअप कर दो। साथ में ही वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फॉर्म दिया हुआ रहेगा, CA या सीएमए कोर्स आप सिलेक्ट कर लेना तो आपको रिस्पेक्टिव क्वेश्चन पेपर चला जाएगा और बस आपको your name, email ID and contact number, ये तीन चीज देना है। और पेपर वन, पेपर टू जो हमारा अकाउंट्स एंड लॉ है वो रिटन है, उसमें 15 मिनट्स का रीडिंग टाइम दिया जाएगा। हाफ एन आवर पहले सारा पेपर्स आप लोग को मिल जाएगा through email and bulk message, दोनों से आपको चला जाएगा। बस आपको टाइम मॉनिटर करना है अपने एंड से। एमसीक्यू का टाइम हम लोग मॉनिटर कर सकते हैं, पर जो रिटन है उसके लिए आप लोग को खुद मॉनिटर करना होगा। Three hours for written papers one and two, two hours for MCQ paper जो maths stats and eco BC के जो पेपर थ्री एंड पेपर फोर होगा। टाइम बस आप लोग मॉनिटर करेंगे। और जो रिटन पेपर्स है पेपर वन एंड पेपर टू, वो आप लोग रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट का नाम डाल के आप लोग ईमेल करेंगे।
पीडीएफ फ़ाइल आप लोग बनाएँगे आंसर शीट का पीडीएफ फ़ाइल बनाएँगे ताकि चेक करने में हम लोग को इजी रहे। और मेल करना है, जैसे अकाउंट्स है तो सब्जेक्ट में डाल देना है अकाउंट्स एंड मेल करना है edushine dot A C C T dot test at Gmail dot com. Similarly अगर लॉ है तो सब्जेक्ट में लॉ डाल देना है and edushine dot law dot test at the rate Gmail dot com में मेल कर देना है। रहा बात पेपर थ्री एंड पेपर फोर का, वो तो आपको साथ साथ ही स्कोर्स पता चल जाएगा विथ नेगेटिव मार्किंग्स, सो उसमें कोई इश्यू होना नहीं चाहिए। और पेपर वन एंड पेपर टू का checking will be our top most priority, आपको जितना जल्दी पॉसिबल उतना जल्दी दे दिया जाएगा विथ मॉडल टेस्ट सॉल्यूशंस। अब CMA फाउंडेशन में आते हैं। अब CMA फाउंडेशन में हम लोग को पता है फिफ्थ दिसंबर वन डे पे चारों पेपर का टेस्ट लिया जाएगा, पर हम लोग क्या कर रहे हैं, ये जो टेस्ट होगा वो फोर डेज में डिवाइड कर रहे हैं पर्पसली, ताकि आप लोग पढ़ के प्रॉपरली पूरा रिवाइज करके ये टेस्ट दे पाओ। बाकी एग्जाम के पहले तो आप लोग रिवाइज करके वो वन डे में चारों देना ही है, इसीलिए हम लोग पहले आपको एग्जैक्टली वन डे में लेके नहीं फोर डेज में डिवाइड कर दिए, ताकि आप लोग हर सब्जेक्ट को एक दिन वन एंड हाफ डेज जो होगा आराम से लेके प्रॉपरली उसको रिवाइज करो और फिर टेस्ट दो, ताकि एक कॉन्फिडेंस भी बिल्ड होगा। अब ये वन आवर का होगा, तो इसीलिए ten to eleven first slot होगा, सेकेंड स्लॉट टू टू थ्री होगा। इसमें आप लोग का टाइम मॉनिटर किया जाएगा, एक घंटा ही स्ट्रिक्टली दिया जाएगा। सेवनटीन्थ को अकाउंट्स, नाइनटीन्थ को लॉ एंड एथिक्स, ट्वेंटी फर्स्ट को मैथ्स स्टैट्स एंड ट्वेंटी थर्ड को इकोनॉमिक्स एंड मैनेजमेंट। जैसा हमारा CMA इंस्टीट्यूट लेगा बिल्कुल वैसा, यानी इसमें 50 क्वेश्चंस रहेंगे, वन आवर ईच। हर क्वेश्चन दो मार्क का रहेगा, 15 टू 200 मार्क्स ईच, एंड इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा, जैसा CMA इंस्टीट्यूट लेगा एग्जैक्टली वैसा। आप लोग को भी नीचे Google form है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो फिल करना है। आप लोग क्या करेंगे, कोर्स में CMA सिलेक्ट करेंगे तो आपका पेपर अकॉर्डिंगली आप लोग को मेल किया जाएगा। हाफ एन आवर पहले सारा पेपर आप लोग को मिल जाएगा। तो बस ये डिटेल्स देख लो, और एक बार अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो जरूर ले लो। तो बाकी ये डिटेल्स आप लोग देख लो। टेस्ट के डेट्स सामने है, seventeenth, nineteenth, twenty first, twenty third. तो जरूर से आप लोग ये टेस्ट देना, बहुत हेल्प करेगा आपको एग्जाम में, बहुत हेल्प करने वाला है ये चीज। एंड चलो, all the best, bye bye.